तीन, Canal और इरिगेशन प्रोजेक्ट्स में ऑटो लेवल इंस्ट्रूमेंट का उपयोग निम्नलिखित उद्देश्यों के लिए किया जाता है। एक, Canal अलाइनमेंट, नहर की सही दिशा और अलाइनमेंट सुनिश्चित करने के लिए ताकि पानी सही ढंग से प्रवाहित हो सके और नहर का उपयोग प्रभावी हो। दो, ग्रेड कंट्रोल, नहर के ढलान स्लोप को नियंत्रित करने के लिए जिससे पानी का प्रवाह समान और प्रभावी हो सके। सही ढलान जल के प्रवाह को सही दिशा में सुनिश्चित करता है। तीन, इरिगेशन सिस्टम डिजाइन, सिंचाई प्रणाली के विभिन्न भागों जैसे चैनल्स, पाइपलाइंस और बासिन्स की सही ऊंचाई और स्तर निर्धारण के लिए ताकि पानी सभी क्षेत्रों में समान रूप से वितरित हो सके। चार, सर्वेइंग Canal बेड, नहर के बिस्तर की ऊंचाई और आकृति को मापने के लिए ताकि निर्माण और रखरखाव के दौरान सही लेवल बनाए रखा जा सके। पाँच, ड्रेनेज सिस्टम्स, जल निकासी प्रणालियों के डिजाइन और लेआउट के लिए सही ढलान और स्तर सुनिश्चित करने के लिए जिससे अतिरिक्त पानी को सही ढंग से निकाला जा सके। छह, Canal Construction, नहर की खुदाई, निर्माण और समतल करने के दौरान सटीक स्तर और ढलान बनाए रखने के लिए ताकि नहर का निर्माण मानक के अनुसार हो सके। सात, मेंटेनेंस एंड रिपेयर्स, नहर और सिंचाई प्रणालियों के रखरखाव और मरम्मत के दौरान सही स्तर और ढलान की निगरानी करने के लिए ताकि प्रणालियां सुचारू रूप से काम करती रहें। इन कार्यों में ऑटो लेवल इंस्ट्रूमेंट की सटीकता और स्थिरता नहरों और सिंचाई प्रणालियों की कार्यक्षमता और प्रभावशीलता को सुनिश्चित करती है।